जब अचानक से मेहमान घर में आ जाए तो हम यही सोचते हैं कि क्या कुछ ऐसा नया बनाएँ जो स्वादिष्ट भी हो और पाँच से दस मिनट में बन के तैयार हो जाए। तो चलिए कुछ आज ऐसा ही बनाते हैं। ये मैंने चार कच्चे आलू छील लिए हैं और छील के मैंने पानी में रख दिए ताकि इनका कलर चेंज ना हो और इनको हम ग्रेट कर लेंगे। जैसे भी ग्रेटर से करें आप, मीडियम वाले से या छोटे वाले से, जैसे आपको पसंद हो वैसे ही कर लीजिए। और ये देखिए इस तरह मैंने ये चारों आलू ग्रेट कर लिए हैं। अब इनको हम तीन चार बार साफ पानी से धो लेंगे। इनमें जो ये वाइट स्टार्च वाला पानी है ये बिल्कुल ख़त्म हो जाना चाहिए, बिल्कुल ये पानी क्लियर हो जाना चाहिए। और ये देखिए इस तरह से धो लिया है इनको मैंने तीन चार बार। और तीन चार बार धोने के बाद इनको लास्ट में हम निचोड़ के दूसरे बर्तन में डाल लेंगे। पानी नहीं रहना चाहिए इनमें। तो इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल लेते हैं। आलू और प्याज ऐसी चीज़ हैं जो हर टाइम घर में होती हैं। और दो इसमें बारीक कटी हुई मिर्च मैंने डाल दी हैं। आधी चम्मच इसमें नमक डालेंगे। टेस्ट के अनुसार आप लाल मिर्च का पाउडर डाल लीजिए। थोड़ी दो पिंच हल्दी डाल लेंगे कलर के लिए और आधा चम्मच इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच अमचूर पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। थोड़ी कसूरी मेथी डाल लेते हैं। अगर आपके पास हरा धनिया हो तो आप हरा धनिया डाल सकते हैं। और सारे मसालों को आलू में मिक्स कर लेंगे। इस तरह से ये देखिए सारे मसाले मिक्स हो चुके हैं। तो इसमें हम ये चार पाँच चम्मच कॉर्नफ्लोर डालेंगे। और कॉर्नफ्लोर ना हो तो आप जो पोहा होता है ना घर में, पोहे को पीस के वो इसमें डाल लीजिए अच्छी बाइंडिंग के लिए। और इसमें चार पाँच चम्मच हम ये बेसन डालेंगे और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको ये ऐसा लगे कि पतला है तो आप इसमें और बेसन मिला सकते हैं, या फिर और चावल का आटा या पोहा पीस के या कॉर्न स्टार्च कुछ भी मिला लीजिए। बस ऐसा होना चाहिए कि ये बंध जाए, गाढ़ा इसको थोड़ा बना लीजिए। और ये देखिए इसको मैंने इस तरह से बना लिया है। अब हाथों को साफ़ कर लेंगे और हाथों को चिकना करके ये देखिए इसका थोड़ा पोर्शन लेंगे और रफली इसको इस तरह से गोल कर लेंगे। बहुत ज़्यादा इसको गोल नहीं करना है, बस रफली गोल कर लेंगे। और ये देखिए मैंने पैन में तेल गरम होने के लिए रख दिया था पहले ही, ये तेल गरम हो चुका है। तो ये अब हम इसमें इस तरह गोल गोल बना के डाल देंगे। जितने भी आए पैन में, आठ दस जितने भी आप डालना चाहें। ज़्यादा बड़ा साइज़ मैंने नहीं बनाया है, छोटे छोटे बनाए हैं ताकि अंदर तक ये अच्छे से पक जाएं। गरम तेल में डालेंगे और मीडियम फ्लेम पे धीरे धीरे पकने देंगे। अंदर तक अच्छे से इनको पका लेना है, लेकिन हाई फ्लेम पे नहीं पकाने हैं। हाई फ्लेम पे पकाएंगे तो अंदर से कच्चे रह जाएंगे और ऊपर से एकदम डार्क हो जाएंगे। तो गरम तेल में डाल के आपने मीडियम फ्लेम पे लगातार इस तरह चलाते हुए पका लेने हैं अंदर तक। तो ये देखिए अच्छा सुनहरा कलर इन पे आ चुका है और जब ऊपर से इनका इस तरह का गोल्डन कलर आ जाएगा तो समझ जाना ये पक चुके हैं। तो अब इनको हम निकाल लेंगे एक छलनी में। छलनी में निकालेंगे तो तेल इनका नीचे निकल जाएगा। और ये देखिए, झटपट से पाँच से दस मिनट में बड़ा ही टेस्टी स्नैक्स बन जाता है और एकदम क्रिस्पी कुरकुरे बनते हैं। जब भी घर में मेहमान आए या कुछ चटपटा खाने का मन करे तो पाँच से दस मिनट में आप इसे बनाइए और मज़े से खाइए। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक भी कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you.